Bruce review में आपका स्वागत है। दोस्तों, आपके मन में कभी ना कभी ये सवाल उठा ही होगा कि OTT platform पर कोई फिल्म रिलीज होती है तो कैसे पता चलता है कि फिल्म हिट रही या फ्लॉप रही और किसी फिल्म ने कितना कारोबार किया। हम या आप या कोई भी थर्ड पार्टी केवल आकलन ही लगा सकते हैं कि फिल्म हिट रही या फ्लॉप रही और फिल्म ने कितने का कारोबार किया। दोस्तों, सुनने में ये बात आपको थोड़ी अजीब लग रही होगी, लेकिन हकीकत यही है। दोस्तों, आपको ये बात तब तक समझ में नहीं आएगी जब तक कि आप OTT या जिसे over the top media services कहा जाता है उसके पूरे Business Model को नहीं समझ लेते हैं। यहाँ पहली चीज जो आपको समझनी है वो है कि OTT platform में फिल्म की कमाई बॉक्स ऑफिस कलेक्शन पर निर्भर नहीं करती है, क्योंकि OTT में कोई बॉक्स ऑफिस नहीं होता है। बॉक्स ऑफिस थिएटर की वो जगह होती है जहां से हम टिकट खरीदते हैं फिल्म थिएटर में अंदर जाने से पहले। बॉक्स ऑफिस आपको ऑफलाइन भी टिकट बेचती है और ऑनलाइन भी टिकट बेचती है। जितने लोग टिकट खरीदेंगे बॉक्स ऑफिस का कलेक्शन उतना ही अधिक होगा। एक फिल्म जिस जिस थिएटर में रिलीज हुई है उस थिएटर के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन को जोड़ दिया जाए तो हमें उस फिल्म का टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन का एक रफ आइडिया मिल जाता है। लेकिन इसके बावजूद भी केवल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन से ही किसी फिल्म के टोटल रेवेन्यू का अंदाज़ा लगा पाना मुश्किल है, क्योंकि एक फिल्म सैटेलाइट टीवी पर भी दिखाई जाती है, इंटरनेट पर भी किसी OTT platform में दिखाई जाती है। ऐसे में इन प्लेटफॉर्म्स को उस फिल्म के मीडिया राइट्स खरीदने पड़ते हैं। मीडिया राइट्स बेचने से भी प्रोडक्शन कंपनी जिसने फिल्म प्रोड्यूस की है उसकी कमाई होती है, जो उस फिल्म के टोटल रेवेन्यू में गिना जाता है। दोस्तों, OTT जिसे हम over the top media services कहते हैं, उसका Business Model theatre release वाली फिल्मों के Business Model से बिल्कुल अलग होता है। दोस्तों, OTT platform का रेवेन्यू मॉडल बेसिकली तीन तरह का हो सकता है। इसमें पहला है AVOD, जिसे Advertising Video on Demand कहा जाता है। इस तरह के streaming video प्लेटफॉर्म में फिल्म या वेब सीरीज या किसी भी तरह का वीडियो कस्टमर को फ्री में प्रोवाइड किए जाते हैं। कस्टमर को इन फिल्म या वेब सीरीज या वीडियोस को देखने पर किसी भी तरह का कोई सब्सक्रिप्शन या पेमेंट नहीं करना पड़ता है, लेकिन तब हमें एड्स देखने पड़ते हैं। वीडियोस के बीच में एड्स दिखाए जाते हैं जो कंज्यूमर के सर्च हिस्ट्री पर निर्भर करता है। यही एड्स उस पर्टिकुलर OTT platform के कमाई का स्रोत होता है। इसका सबसे अच्छा उदाहरण है YouTube और mxplayer.in।
चलिए अब दूसरा रेवेन्यू मॉडल क्या है उसे देखते हैं। दूसरा रेवेन्यू मॉडल है टीवीओडी या जिसे हम ट्रांजैक्शनल वीडियो ऑन डिमांड भी कहते हैं। इसका मतलब है कि फिल्म देखने से पहले आपको उस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म को जहां वो फिल्म अवेलेबल है उस पर्टिकुलर फिल्म को देखने के लिए पेमेंट करना होगा, जैसे आईट्यून या vudu में होता है। vudu में आपको हर फिल्म देखने के लिए पेमेंट करना होता है। पेमेंट कितना होगा वो उस फिल्म या वेब सीरीज के ऊपर निर्भर करता है जिसे आप देखना चाहते हैं। OTT प्लेटफॉर्म का नेक्स्ट और सबसे अधिक फेमस रेवेन्यू मॉडल है SVOD या subscription video on demand. Amazon Prime और netflix जैसे वेल एस्टेब्लिश्ड स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म इसी Business Model को अपनाते हैं। SVOD या सब्सक्रिप्शन वीडियो ऑन डिमांड का मतलब है कि यूजर को सबसे पहले इन प्लेटफॉर्म्स का सब्सक्रिप्शन खरीदना पड़ता है। ये मंथली, क्वार्टरली या एनुअली हो सकते हैं। ये डिपेंड करता है कि स्ट्रीमिंग सर्विस प्रोवाइड कराने वाले प्लेटफॉर्म का सब्सक्रिप्शन प्लान क्या है। जब एक कस्टमर इन OTT प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब करता है तो वो उस प्लेटफॉर्म के प्लेलिस्ट में उपलब्ध सभी तरह के वीडियोस, मूवीज, वेब सीरीज और डॉक्यूमेंट्री इत्यादि को देख सकता है। मान लीजिए कि एक यूजर ने netflix का एक सौ निन्यानबे रुपये का मंथली प्लान सब्सक्राइब किया है, तो इसका मतलब है कि वो पूरे एक महीने netflix के प्लेलिस्ट में दिए गए सारे अवेलेबल वीडियोस को देख सकता है। उसे हर वीडियोस के लिए अलग से पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही उसे वीडियोस के बीच में कोई एड्स दिखाए जाएंगे। इसके अलावे कुछ OTT प्लेटफॉर्म्स हाइब्रिड टाइप के Business Model अपनाते हैं, जिसमें ऊपर के तीनों तरह के Business Model के फीचर्स को मिला दिया जाता है। दोस्तों, हमने Business Model तो समझ लिया है, पर अभी भी हमें ये बात पता नहीं है कि netflix या Amazon Prime जैसे OTT प्लेटफॉर्म पर जब कोई एक फिल्म रिलीज होती है तो कैसे पता चलता है कि फिल्म हिट हुई या फ्लॉप हुई या फिल्म ने कितने का कारोबार किया। तो दोस्तों, जब एक OTT प्लेटफॉर्म जो SVOD रेवेन्यू मॉडल यानी subscription video on demand model पर काम करती है तो असल में उसका प्रॉफिट नेगेटिव कैश फ्लो पर निर्भर करता है, यानी उसे फिल्म बनाने या खरीदने पर पहले खर्च करना पड़ता है, उसके बाद सब्सक्रिप्शन के जरिए उसकी कमाई होती है। OTT प्लेटफॉर्म जैसे Amazon Prime या netflix या तो खुद फिल्म या वेब सीरीज प्रोड्यूस करते हैं और फिल्म बनाने का पूरा खर्च उठाते हैं, या फिर किसी प्रोड्यूसर से फिल्म्स की राइट्स खरीदते हैं। ऐसा करने के लिए उन्हें पहले अपना पैसा खर्च करना पड़ता है। हालांकि प्रोड्यूसर के साथ उनके फिल्म या वेब सीरीज की डील कितने में की गई है, OTT प्लेटफॉर्म इसे कभी पब्लिक नहीं करते हैं।
तो दोस्तों, इस तरह से हमें ये नहीं पता चल पाता है कि netflix या अमेजॉन ने फिल्म के प्रोड्यूसर्स को किसी फिल्म के लिए कितने पैसे दिए हैं, पर हम इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर एक प्रोड्यूसर ने कोई फिल्म या वेब सीरीज 10 करोड़ खर्च करके बनाई है तो वो उस फिल्म के राइट्स OTT platform को 10 करोड़ से ज़्यादा की बोली पर ही बेचेगा। अगर हम ये मान लें कि एक प्रोड्यूसर को कोई पर्टिकुलर फिल्म केवल उसी पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म में रिलीज करनी है और फिल्म रिलीज होने के बाद फिल्म को अच्छा रिस्पॉन्ड मिलता है और बहुत से नए लोगों ने इस फिल्म के आने के बाद उस पर्टिकुलर OTT platform को सब्सक्राइब किया, तो ऐसे में अगली बार उस खास प्रोडक्शन कंपनी जब उसी प्लेटफॉर्म में कोई फिल्म के राइट बेचेगी तो इस बार उसकी बार्गेनिंग पावर उस OTT platform के सामने अधिक होगी और उसे फिल्म के राइट्स बेचने पर अधिक मुनाफा होगा। अब सवाल उठता है कि ऐसा करने पर OTT platform को क्या फ़ायदा होगा। तो दोस्तों, अच्छी कंटेंट वाली फिल्में अपने OTT platform पर रिलीज करने से उस प्लेटफॉर्म का सब्सक्रिप्शन बढ़ेगा और वो अपने पुराने सब्सक्रिप्शन को रिटेन भी कर पाएगी। पुराने सब्सक्राइबर उसे छोड़कर नहीं भागेंगे। अब रही बात फिल्म की कमाई की, तो ये आपको फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी ही बता पाएगी कि उसने फिल्म के राइट्स OTT platform को कितने में बेचे थे। दोस्तों, अब हमें एक मिसकंसेप्शन भी दूर कर लेनी चाहिए। मान लीजिए एक फिल्म Amazon Prime में रिलीज होती है और Amazon Prime कहता है कि इस फिल्म को एक दिन में एक मिलियन लोगों ने देखा है। ऐसे में बहुत से लोग हिसाब लगाने बैठ जाते हैं कि अगर फिल्म की टिकट कम से कम सौ रुपए की भी होती तो एक दिन में थिएटर के हिसाब से फिल्म की कमाई दस करोड़ रुपए के बराबर होती। वे क्या कर रहे हैं कि एक मिलियन इंटू हंड्रेड रुपीज़ कर रहे हैं और ये हिसाब निकाल रहे हैं कि फिल्म ने पहले दिन दस करोड़ रुपए का कमाई किया। ऐसा हिसाब करना बेवकूफ़ी है। ऐसा हिसाब सिंपली इसलिए नहीं हो सकता है क्योंकि लोगों ने उस पर्टिकुलर फिल्म को देखने के लिए ही उस OTT platform को सब्सक्राइब नहीं किया है, क्योंकि Amazon Prime या netflix में किसी भी तरह का पे पर व्यू या पे पर डाउनलोड वाला सिस्टम नहीं है। ये टीवीओडी मॉडल पर काम नहीं करता है। अगर लोगों ने Amazon Prime का एक सौ उनतीस रुपये का मंथली प्लान खरीदा है तो वे उस प्लान से पूरे महीने Amazon Prime के प्लेलिस्ट में अवेलेबल सभी फिल्म्स को देख सकते हैं। अगर उस महीने कोई दूसरी फिल्म भी आती है तो वे उसी एक सौ उनतीस रुपये के प्लान से उस दूसरी फिल्म को भी देख सकते हैं। ऐसे में अगर ये मान लिया जाए कि उस दूसरी फिल्म को भी एक दिन में एक मिलियन व्यू मिल गए हैं, तो हम एक सौ रुपये टिकट का दाम मानकर ऐसा नहीं कहेंगे कि इस फिल्म ने भी एक दिन में दस करोड़ रुपए के बराबर बॉक्स ऑफिस कलेक्शन हासिल किया है।
ऐसा हम इसलिए नहीं कह सकते हैं क्योंकि Amazon Prime का मंथली रिचार्ज तो एक सौ उनतीस रुपये का किया गया था। अगर हमने पहली फिल्म को एक सौ रुपये का क्रेडिट पहले ही दे दिया है तो दूसरी फिल्म को कैसे हम फिर से एक सौ रुपये का क्रेडिट दे सकते हैं, क्योंकि टोटल रिचार्ज ही उस महीने का एक सौ उनतीस रुपये का हुआ है। समझ गए मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? आपने एक सौ उनतीस रुपये के पूरे महीने का सब्सक्रिप्शन खरीदा है। इस पूरे महीने जितनी भी फिल्म रिलीज होगी आप Amazon Prime पर देख सकते हैं। अगर आप हर फिल्म को देखने के लिए पेमेंट करते, जैसे टीवीओडी Business Model में होता है, तो तब हम यह कह सकते थे कि अगर इस फिल्म को एक मिलियन लोगों ने देखा है तो एक सौ रुपये टिकट का दाम मान लिया जाए तो फिल्म ने दस करोड़ रुपए कमाए हैं। चलिए वीडियो के लास्ट में एक और दूसरा मिसकंसेप्शन भी दूर कर लेते हैं। बहुत लोग आईएमडीबी में फिल्म की रेटिंग देखकर बता रहे हैं कि फिल्म हिट है या फ्लॉप है। तो दोस्तों, आप आईएमडीबी की रेटिंग देखकर फिल्म के हिट या फ्लॉप होने की बात नहीं बतला सकते हैं, क्योंकि किसी भी रेटिंग वेबसाइट में दिए जाने वाले रेटिंग का मतलब ये नहीं है कि फिल्म हिट है या फ्लॉप है। रेटिंग से सिर्फ ये पता चलता है कि फिल्म अच्छी है या बुरी है। हिट और फ्लॉप होना तो फिल्म की कमाई पर निर्भर करता है। आईएमडीबी में सोनचिड़िया की रेटिंग 7.9 है। इसका मतलब है कि फिल्म अच्छी है, पर रेटिंग ये नहीं बतलाती है कि फिल्म हिट है या फ्लॉप है, क्योंकि हमें पता है कि बॉक्स ऑफिस पर सोन चिड़िया फ्लॉप रही थी। ठीक इसी तरह विशाल भारद्वाज की फिल्म ओमकारा, जो 2006 में रिलीज हुई थी, एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई थी, लेकिन आईएमडीबी पर इसकी रेटिंग 8.1 के बराबर है। इसका मतलब है कि फिल्म अच्छी है। इसका मतलब ये नहीं है कि फिल्म हिट हुई है। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि ये वीडियो वर्थ वाचिंग है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हमें आपकी ज़रूरत है।